हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितिन और आपका स्वागत है मेरे चैनल NITEENS PEDIA पर। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि हम सिर्फ 10 सेकंड में नॉन परफेक्ट SQUAREROOT कैसे आसानी से निकाल सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो फॉर्मूला है वह आप ध्यान से देखिए, क्योंकि इस फॉर्मूले के हेल्प से हम चुटकियों में जो SQUAREROOT है वह निकाल सकते हैं। तो चलिए उसको एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। तो दोस्तों, आपके पास एग्जाम्पल है रूट टेन, जिसका आपको SQUAREROOT निकालना है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम इस 10 को ऐसे तोड़ेंगे जिसमें जो एक नंबर है वह हमेशा परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए, जैसे 4, 9, 16, 25, 36, 49 इस तरह से। तो यहाँ पर जब आपने 10 को तोड़ा तो आप उसको 9 प्लस 1 इस तरह से तोड़ सकते हैं, ठीक है ना। तो 9 प्लस 1 करने से इस 10 पे तो कोई फ़र्क पड़ने वाला है नहीं, तो आपने उसको तोड़ा 9 प्लस 1। अब आपको करना क्या है, यह 9 किस नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है, तो 9 जो है वह 3 का परफेक्ट स्क्वायर है, तो आपको यहाँ पे लिखना है 3। उसके बाद यहाँ पर अंदर कौन सा साइन है, प्लस, तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्लस। अगर यहाँ पे माइनस होता तो आप माइनस लिखते, लेकिन यहाँ पर प्लस है तो आप प्लस ही लेंगे। नेक्स्ट आपके पास बचा 1, तो इस 1 को यहाँ पे लिखने के बाद आप उसको डिवाइड करेंगे इस नंबर से, जो नंबर है 3। तो इस 1 को आपने डिवाइड किया 3 से और इस 3 को हमेशा 2 से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो 2 से मल्टीप्लाई करने के बाद वो आएगा 6, तो आपके पास हो जाएगा 3 प्लस वन बाई सिक्स, जो कि कैलकुलेट करने के बाद यानी हाथ से ही आपको आंसर मिलेगा 3.16। तो दोस्तों देखा आपने, सिर्फ 10 सेकंड में आप अगर आपकी प्रैक्टिस हुई तो इसको निकाल सकते हैं। तो और एक एग्जांपल हम डिस्कस करेंगे। तो आपको जो SQUAREROOT है वह निकालना है 7 का। तो इस जो 7 है इसको आप जो है वह फोड़ेंगे। अब इसको फोड़-, फोड़ना कैसे है, नाइन माइनस टू, ठीक है ना, क्योंकि यह जो 9 है वह 7 के बहुत ज़्यादा क्लोज है। आप इसको 4 प्लस थ्री भी लिख सकते थे, लेकिन जो 4 है वह 7 से थोड़ा ज़्यादा दूर है, इसीलिए हम यहाँ पर 9 लेंगे। अब हम करेंगे क्या, यह है 9, तो 9 किसका परफेक्ट स्क्वायर है, 3 का, तो हमने यहाँ पे लिख दिया 3। अंदर कौन सा साइन है, माइनस, तो सिमिलरली यहाँ पर सेम माइनस साइन आएगा। उसके बाद यहाँ पे बचा क्या, 2, तो उस 2 को लिखने के बाद आपको सिंपली डिवाइड कर देना है इस वाले नंबर से जो कि है 3। तो आप उस, आपने 2 को डिवाइड कर दिया 3 से और इस 3 को हमेशा की तरह 2 से कंपलसरी आपको डिवाइड कर, मल्टीप्लाई कर देना है।
तो आपको मिलेगा एट बाई थ्री। तो एट बाई थ्री को अगर आपने कैलकुलेट किया तो आपको आएगा टू पॉइंट सिक्स सिक्स सेवन। तो दोस्तों देखा आपने, इस तरह से आप SQUAREROOT निकाल सकते हो। और एक एग्जांपल हम डिस्कस करेंगे। तो आपके पास है रूट थर्टीन। तो इस रूट थर्टीन को मैं आपको दो तरीके से निकाल के दे सक-, देता हूँ, ठीक है, यानी अलग-अलग नंबर लेके। तो सबसे पहले हम इसको करेंगे नाइन प्लस फोर से। तो आपने थर्टीन को जो है वह फोड़ा नाइन प्लस फोर, उसके बाद नाइन किसका परफेक्ट SQUARE है, थ्री का, तो आपने लिख दिया थ्री। यहाँ पे अंदर कौन सा साइन है, प्लस, तो यहाँ पर भी आपने लिखा प्लस। उसके बाद यहाँ पे बचा कितना, फोर, तो फोर को ऊपर लिखा और उसको डिवाइड कर दिया इस वाले नंबर से जो कि है थ्री, और इस थ्री को कंपलसरी टू से मल्टीप्लाई कर दिया जो कि आएगा सिक्स। तो three plus four by six अगर आपने किया तो आपको मिलेगा थ्री पॉइंट सिक्स। और इसी रूट थर्टीन को आप अलग नंबर लेके भी निकाल सकते हो, जैसे कि हमने नाइन प्लस फोर ना करते हुए सिक्सटीन माइनस थ्री किया तो भी आपको थर्टीन ही मिलेगा। तो उसके बाद यह जो सिक्सटीन है उस सिक्सटीन का यह किसका परफेक्ट SQUARE है, फोर का, तो आपने लिख दिया फोर। यहाँ पे अंदर कौन सा साइन है, माइनस, तो आपने बाहर भी लिखा माइनस। उसके बाद यहाँ पर बचा कौन सा नंबर, थ्री, तो इस थ्री को यहाँ पे लिख के आपको डिवाइड कर देना है इस वाले नंबर से जो कि है फोर, और इस फोर को हमेशा की तरह आपको मल्टीप्लाई करना है टू से, तो आपको मिलेगा four minus three by eight. तो अगर आपने इसको सॉल्व किया तो आपको वही आंसर मिलेगा जो है थ्री पॉइंट सिक्स। तो देखा दोस्तों, आप किसी भी नंबर को अरेंज करके जो आंसर है वह निकाल सकते हो। बस आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो भी आप नंबर को तोड़ेंगे उसमें एक नंबर हमेशा परफेक्ट SQUARE हो सकता है, हो यानी परफेक्ट SQUARE चाहिए, तो आप आसानी से उसको कैलकुलेट कर सकते हो। तो चलिए और एक एग्जांपल हम डिस्कस करेंगे। तो हमारे पास है फोर्टी सेवन जिसका हमें SQUAREROOT निकालना है। तो यहाँ पे आपको उसको तोड़ना है, तो आप उसको तोड़ेंगे कैसे? तो फोर्टी सेवन के पास सबसे नियर बाय जो परफेक्ट SQUARE है वह कौन सा है, फोर्टी नाइन। तो आपने इसको फोर्टी सेवन को तोड़ा फोर्टी नाइन माइनस टू, तो फोर्टी नाइन माइनस टू तोड़ने के बाद यह बचा आपके पास फोर्टी नाइन। तो फोर्टी नाइन का जो है वह किसका परफेक्ट SQUARE है, सेवन का, तो आपने बाहर लिख दिया सेवन। यहाँ पे अंदर कौन सा साइन है, माइनस, तो यहाँ पर भी बाहर माइनस। उसके बाद यहाँ पे बचा कितना, टू, तो टू ऊपर लिखना है और उसको हमें डिवाइड कर देना है इस नंबर से जो कि है सेवन।
और उस सेवन को कंपलसरी टू से मल्टीप्लाई कर देना है। तो इस तरह से आपको मिलेगा seven minus one by seven. तो अगर आपने इसको कैलकुलेट किया तो आपको मिलेगा सिक्स पॉइंट एट फाइव। तो देखा दोस्तों आपने, अगर आपकी प्रैक्टिस सच में अच्छी हुई तो आप 10 सेकंड में इसको निकाल सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको यह ट्रिक अच्छी लगी होगी। अगर आपको यह ट्रिक अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए thank you so much.